शाह जी ने यहां मेटिक बुला के होम डिपार्ट्परेंट में ये सब दोनों जो हैं दोनों माफ कर दिया अभियंस में रख दिया हैं और जब तक ये आल इंडिया मोटर ट्रांसपोर्ट से नेक्स मेटिक नहीं होगी कोई भी लागू नहीं होगे आपकी चिंता हिट एंड रन केस में जो आपकी चिंता थी कि 10 साल की सजा होगी जुर्माना होगा आपकी चिंता नहीं बलकी हमारी चिंता है आप हमारे परिवार का एक सदस्य हैं और मालक है तो चालक है चालक है तो मालक है ये चिंता का संग्यान एमटीसी ने अपनी जिम्मेदारी को समत्य हुए सई वक्त पर 28 दिसंबर को ही प्रधान मंत्री जी और अमिज शाजी को पत्र लिखकर इसमें क्यार नुक्सान हो सकता है और ये लागू होगा तो क्यार नुक्सान होगा किस तरह देश प्रभावित होगा ये चिंता हमने व्यक्त करा दी थी लेकिन अकसर देखा जाता है कि सरकार समय पर संग्यान नहीं लेती है वही हुआ जो चिंता हमें थी हम दिली में भारत सरकार पर पास लेके आये हैं आज हमें साथ बजे ग्रे मंत्राले ग्रे सचीव भला जी के अध्यक्ष्टा में उच्छ तर्य एम टीसी के पदिकारियों से बिटिंग हुई और आपको सूचित करते हुए हमें ये खुशी है कि 106 इन ब्रैकेट दो में जो 10 साल की सजा है और जुर्माना है वो कानून अब तक लागू नहीं हुआ है और हम आपको पूरा अस्वाशन दिलाते हैं कि ये कानून लागू नहीं होने देंगे आपको कोई चिंता करने की जुरत नहीं है जो भी निरने होगा आपकी चिंता हम बार बार मंत्राले में भारा सरकार के पास लेके आ रहे हैं लेके आएंगे आपको एक बार फिर सुचित करना कर रहे हैं कि आपके जो मंशा है कि दस साल की सजा और जुर्माने का कानून अभी लागू नहीं है अभी लागू नहीं है और हम आपको आस्वाशन दिलाते हैं कि आगे भी हम आप ये कानून लागू नहीं होने देंगे अगर ये कानून लागू होगा तो हमारी डेट बॉड़ी के ऊपर सरकार को चलना पड़ेगा तो ये कानून लागू कर पाएगी हम कोई डरके चलाइए हम पूरी टीम आपके लिए 24 बटा साथ 3065 दिन हाजिर हैं आप से एक पर फिर अपील करते हैं कि अपने वहनों पर आए और वहन चलाइए और आपकी चिंताएं दूर हुई हैं बहुत-बहुत धन्यवाद बाल पलकीर सिंग चेर्मेन कोर कमेटी और देखिए मैं देखिए मैसेज यह है कि पहले भी हम कहते आए रहे हैं मीडिया के माद्यम से भी कहते आए हैं यह पहला आंदोलन था जो स्पोंटेनियस रियक्शन थी जो स्पोंटेनियस रियक्शन थी इस तरह का जो भी आंदोलन होता है देश के लिए बहुत खत्रा और कंस्ट्रक्टिव डैलाउग के माद्यम से इसका हल निकला है जो आपको हमने बताया है कि यह कानून लागू नहीं है और यह कानून लागू नहीं होने देंगे जो चिंताएं ड्रैवरों की थी ओल इंडिया मोटे पास आजाएगी उन्होंने सपस्टी सपस्ट कर दिया कि 106 दो दस साल की सजया जुर्माना का कानून लागू नहीं है और इसे आगे हम चर्चा करेंगे और हमें आश्वाशन दिया है और यह हम भी उनसे अश्वाट कर क्या है कि कानून आगे भी लागू नहीं होगा एक प् विशे नहीं है आज चर्चा का विशे यह था जो अंगार लगी है उसे कैसे बुझाना है सुनिये मेरी बात उसमें हम नहीं जाना चाहते आप अलग से प्रेस कॉंफरेंस कर लीजिए जो जो आपनी में नहीं जो मैंशाय होएंगे उसका जवाब देंगे आज आज हमारा ह हल निकालना था हमने हल निकाला है कानून आज की डेट में लागू नहीं है और आगे भी लागू नहीं है